Hello everyone, Geography Affairs में आपका स्वागत है। Human Geography के चैप्टर 9 international trade को हम इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप सी यू ई टी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या अगर आप प्लस बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमने international trade से रिलेटेड हर छोटी छोटी डिटेल को कवर किया हुआ है। इसी के साथ ही अगर आपने हमारे वन टू एट चैप्टर्स जो हमने Human Geography के ऑलरेडी बना के अपलोड कर दिए हैं वो नहीं देखे हैं तो आप पहले उनको जाके देख लीजिए, क्योंकि वो चैप्टर्स इस चैप्टर का बेस होने वाले हैं और हर चैप्टर आपस में जैसे कि आप जानते हैं कि इंटर रिलेटेड है, तो उन चैप्टर्स को अगर आप देख लेंगे तो ये चैप्टर आपके लिए और ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इस वीडियो के अंदर हम समझ लेते हैं कि ट्रेड क्या होता है और ट्रेड की शुरुआत कैसे हुई होगी। तो ट्रेड की शुरुआत सबसे पहले जो हुई होगी वो प्रिमिटिव सोसाइटी से हुई होगी, जो हमारी प्राचीन सोसाइटी है। तो जो प्राचीन सोसाइटी है हमारी, प्रिमिटिव सोसाइटी है, वो यूज़ करती थी एक सिस्टम को जिसको हम बोलते हैं बार्टर सिस्टम। तो भैया बार्टर सिस्टम क्या है कि मेरे पास चावल है, तुम्हारे पास गेहूँ है, ठीक है ना, आपस में एक्सचेंज कर लो, ओके ना। तो वो अपने सामान मुझे दे दो, मेरा सामान तुम ले लो, ठीक है ना। तुम्हें कोई हेल्प चाहिए तो मेरी हेल्प कर दो और मुझे कोई हेल्प चाहिए तो मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगा। इस तरीके से चीज़ें आपस में रिलेट करती थी। कोई एग्जैक्ट मतलब मनी का सिस्टम नहीं था उस वक्त पे, okay. So directly exchange of good उस समय होता था कि आपको सीधे गुड्स का क्या करना है, एक्सचेंज करना है, आदान प्रदान, ओके। सो इसके बाद एग्जांपल है यहाँ पे कि if you are a potter and you need a plumber, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा ना कि आपको जो प्लम्बर है ना उसकी जो नीड्स है ना पॉट्स की वो पूरी करनी पड़ेगी और बदले में वो आपकी प्लम्बिंग की नीड को पूरी करेगा। तो आपको वही एक्सचेंज करना है, आप जो सामने वाले को ज़रूरत होनी चाहिए और आपको भी ज़रूरत होनी चाहिए, तभी जाके आप लोग क्या कर पाओगे, आपस में ट्रेड कर पाओगे, ओके। होप कि you can understand what I am saying, okay. इसके बाद जो डिफिकल्टीज ऑफ बार्टर सिस्टम है ना वो ओवरकम हुई थी कब, जब मनी का इंट्रोडक्शन हो गया था। मनी के इंट्रोडक्शन के बाद क्या हुआ कि लोगों ने सामान का आदान प्रदान किया, एक फिक्स वैल्यू के बदले करने लगे। वो फिक्स वैल्यू कौन सी थी, मनी की, ओके। तो ये प्रॉब्लम खत्म हो गई थी क्या कि आपको कोई सर्विस चाहिए तो आपको भी कोई सर्विस देनी ही पड़ेगी, ये वाली प्रॉब्लम क्या हो गई थी, खत्म हो गई थी। कब, मनी के इंट्रोडक्शन के बाद। तो इस तरीके से मनी की शुरुआत होती है यहाँ पे, ओके। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इतना अगर आप समझ गए हैं तो इसके बाद है हिस्ट्री ऑफ international trade. तो भैया हिस्ट्री ऑफ international trade के अंदर हम जानेंगे कि जो international trade की जो शुरुआत है वो कैसे हुई थी, ओके। तो सबसे पहले जो एंशिएंट टाइम था उसमें जो Transport हम गुड्स का करते थे लॉन्ग डिस्टेंस में वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता था, क्योंकि मतलब, मतलब इंटर रिलेटेड बहुत कम थे लोग, एक दूसरे को जानते कम थे, तो किसी ने हमला कर दिया, सामान लूट लिया, या इसके अलावा लॉन्ग डिस्टेंस तक का ट्रेवल करना है, कैसे कर पाओगे, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। इसीलिए जो ट्रेड था वो लोकल मार्केट तक ही रिस्ट्रिक्टेड था, ओके ना, कि आसपास या बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाते थे लोग ट्रेड वगैरह के लिए, ओके। इसके बाद क्या हुआ कि ओनली अ रिच पीपल, जो खाली अमीर लोग होते थे उस वक्त पे, वही खाली ज्वेलरी वगैरह कॉस्टली ड्रेसेस ले सकते थे, क्योंकि ट्रेड बहुत कम था। तो ट्रेड बहुत कम था तो क्या हुआ कि ज़्यादातर लोग क्या थे वो लग्जरी में पैसा खर्च नहीं कर पाते थे, क्योंकि ट्रेड कम था तो भैया लोगों के पास पैसा भी कम होगा। इसका मतलब यही है ना, जब ट्रेड ज़्यादा होता है ना कहीं पे ठीक है। तो उसके वजह से क्या होता है, ट्रेड के ज़्यादा होने की वजह से कि जो इकोनॉमी है ज़्यादा अच्छे रन करती है, इसके वजह से मिडिल क्लास की इनकम बढ़ती है और पैसा भी बढ़ता है लोगों के पास। बट जब ट्रेड कम होगा तो कुछ ही लोग बहुत ज़्यादा अमीर होंगे। ओके, इसके बाद यहाँ पर एक एग्जाम्पल है आपका international trade का कि बहुत साल पहले कि क्या होता था कि एक सिल्क रूट था जो कनेक्ट करता था रोम को, जो आपका यूरोप में है, उसको चाइना से। ये 6000 किलोमीटर लंबा था, याद रखना है इसको, एग्जाम में पूछ सकता है कि what is the length of silk route, कितनी थी, 6000 kilometre long. Okay, after this trader transport Chinese silk, Roman wool and precious metals. यहाँ से क्या ट्रांसपोर्ट होता था, सिल्क, ठीक है ना, चाइनीज सिल्क, रोमन वूल और प्रीशियस मेटल्स, ठीक है ना। और यहाँ पर जो इंटरमीडिएट पॉइंट थे, जो बीच के पॉइंट आते थे रास्ते में, जैसे इंडिया हो गया, इंडिया से कोई सामान चला गया, पर्शिया से चला गया या सेंट्रल एशिया जो है, ठीक है, ये इसके बीच के पार्ट थे। इतना याद कर लेना, ईजी है ना, खाली एक ही बार पढ़ना है, याद हो जाएगा वो। इसके बाद पंद्रहवीं शताब्दी के बाद आफ्टर फिफ्टीन सेंचुरी क्या होने लगा कि जो यूरोपियन कॉलोनाइजेशन था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगा। उसके वजह से एक ट्रेड बहुत ज़्यादा इंट्रोड्यूस हुआ मार्केट में, ठीक है ना, ऐसा कम्युनिटी, वो था आपका स्लेव ट्रेड। क्या हुआ था, स्लेव ट्रेड। अब भैया स्लेव ट्रेड में क्या करते थे ना, जब यूरोप ने अपनी कॉलोनी बना ली अलग अलग जगह पे, तो उनको वहाँ पे काम करने के लिए लोग चाहिए, तो वो ले लोग लेके आते थे गरीब कंट्रीज़ से, जैसे अफ्रीका हो गया, ठीक है ना, साउथ एशिया हो गया, जहाँ उनकी कॉलोनीज़ थी, तो वहाँ से वो लोग बंदों को यहाँ बैठा के रखते थे काम वाम करने के लिए, बंधुआ मजदूर के तौर पर, जिनके कोई ह्यूमन राइट नहीं होते थे, ठीक है। तो यही क्या है, स्लेव ट्रेड है। आगे देखते हैं, the Portuguese Portuguese, Dutch, Spanish and British, ठीक है ना, कैप्चर्ड अफ्रीकन, इनने अफ्रीकन को कैप्चर किया फोर्सफुली एंड ट्रांसपोर्ट किया उनको कहाँ पे, जो नई डिस्कवर्ड जैसे अमेरिका जैसी प्लेसेस है, for labour in the plantation, जो प्लांटेशन फील्ड में काम करने के लिए लेबर के तौर में इनको वहाँ पे क्या किया गया, ट्रांसपोर्ट किया गया। ओके, इसके बाद क्या हुआ कि जो स्लेव ट्रेड है was lucrative business for more than 200 years, दो सौ साल तक का काफ़ी फेमस बिजनेस रहा है ये, ठीक है। लोगों ने लोगों का ही क्या करने लगे, ट्रेड करने लगे, इंसानों का ही ट्रेड करने लगे, बेचने लगे उनको बंधुआ मजदूरों की तरह उठा के, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसको अबॉलिश कर दिया था डेनमार्क ने। डेनमार्क ने कहा कि नहीं भैया हम लोग ये स्लेव ट्रेड नहीं करेंगे 1792 में। ओके, इसके बाद है ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन। तो ग्रेट ब्रिटेन ने जो था उसको 1807 में अबॉलिश कर दिया था। उसके बाद यूनाइटेड स्टेट ने 1808। तो देखो ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि आपसे पूछ सकता है डायरेक्टली कि डेनमार्क ने जो था वो स्लेव ट्रेड को कब अबॉलिश किया था और ग्रेट ब्रिटेन ने कब किया था और यूनाइटेड स्टेट ने कब किया था। ओके, इसके बाद after the industrial revolution, industrial revolution के बाद पे जो डिमांड थी आपकी रॉ मटेरियल की, जैसे कि ग्रेन्स हो गया, मीट हो गया, ठीक है ना, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी। कब? इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद क्या हुआ, जब इंडस्ट्रीज़ आई ना भैया, तो इंडस्ट्रीज़ आने की वजह से लोगों के पास रोजगार आया, जो मिडिल क्लास थे, जो गरीब थे, उनके पास थोड़ा बहुत पैसा आया, ठीक है। तो पैसा आया तो भैया खर्च करेंगे, पहले ज़रूरतों पे खर्च करेंगे। तो बेसिक ज़रूरत क्या होती है इंसान की, अनाज होता है ना, तो ग्रेन हो गया, मीट हो गया, ठीक है, इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी। कब? सत्रहवीं शताब्दी के बाद, ठीक है ना, जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया तब, ठीक है ना।
But their monetary values decline in relation to the manufacturing good. तो इसका मतलब समझ रहे हो कि monetary value decline in relation to the manufacturing good, जो सामान की कॉस्ट है ना, कॉस्ट वो कम होने लगी, ठीक है ना, और जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा, ठीक है। किसके बाद? इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद। इंडस्ट्रीज़ का काम ही यही था भैया कि सामान की जो प्रोडक्शन है इतना बढ़ा दो कि कॉस्ट उसकी कम आ जाए और ज़्यादा से ज़्यादा बेच के ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाओ, ओके, यही था आपका इंडस्ट्रियलाइजेशन। इसके बाद industrialise nation imported primary product, जो इंडस्ट्रियलाइज नेशन थे ना जहाँ पे इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा थी, तो प्राइमरी प्रोडक्ट जैसे कि रॉ मटेरियल, ठीक है ना, इनको क्या करते थे, इंपोर्ट करते थे। सपोज करो कि इंडिया से ब्रिटेन ने क्या मंगा लिया, कॉटन मंगा लिया, और फिर कॉटन के कपड़े बना के कहाँ भेज दिए, इंडिया में। इस तरीके से ब्रिटेन क्या करता था, प्रॉफिट, और हमेशा किसमें रहता था, फ़ायदे में रहता था, ओके। तो यही है एग्जाम्पल, प्राइमरी प्रोडक्ट अपनी कंट्री में इंपोर्ट करा लिए और एक्सपोर्ट क्या किया गया, final finished product, okay. After this in the later half of nineteen century, nineteen century के जो लेटर हाफ था उसमें क्या हुआ कि industrial nation become each other partner. जो इंडस्ट्रियल नेशन थे वो एक दूसरे के पार्टनर बन गए, ठीक है। इनने बहुत सारी मतलब ऑर्गेनाइजेशन बनाई, जो इंडस्ट्री फेमस फेमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो जो वर्ल्ड की बनी हुई है वो इंडस्ट्रियल नेशन ने ही साथ में मिलकर बनाई हुई है, ओके ना। तो साथ में मिलकर काम करने लगे और दुनिया को कंट्रोल करने लगे, ठीक है। इतना समझ गए। ये कहती है international trade की एक हिस्ट्री थी, जो एक ब्रीफ पर आपने देख लिया, काफ़ी सारे पॉइंट हो गए आपके पास फॉर द एग्जाम। तो अगर आप इतना पढ़ लेंगे तो एग्जाम में लिखने के लिए काफ़ी है, इंपॉर्टेंट बन जाता है ये हिस्ट्री ऑफ international trade, एक बार याद कर लेना इसको अच्छे से, ओके ना। तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद why does international trade exist, भैया international trade एग्जिस्ट क्यों करता है? सपोज करो ना कि आप एक कंट्री हो और आपकी कंट्री में आपको बहुत सारे प्रोडक्ट चाहिए और सारे प्रोडक्ट आपकी कंट्री में मिलते नहीं है, ठीक है ना। एक कंट्री एक पर्टिकुलर लैटिट्यूड में होती है, ठीक है, दूसरी किसी और में, तीसरी किसी और में। ऐसा तो नहीं है कि पूरी ग्लोब ही एक कंट्री है, नहीं। बट क्या है कि ना हर कंट्री की अपनी नीड्स होती है, तो नीड्स पूरा करने के लिए उनको कई बार सामान बाहर से अपनी कंट्री में इंपोर्ट कराना पड़ता है, या अपने सामान को अपने जो वो है ग्रोथ है उसके लिए बाहर बेचना पड़ता है। तो ये इंटरडिपेंडेंसी है एक दूसरे पे कि हमारा सामान तुम्हें चाहिए, तुम्हारा सामान हमारे हमें चाहिए, इसीलिए क्या हुआ कि international trade आया है, ठीक है। इसके बारे में डीपली देख लेते हैं। International trade is a result of specialization in the product. Specialization product मतलब समझते हैं आप लोग कि हर एक कंट्री अपना अपनी एक स्पेशल चीज़ रखती है अपने पास, ठीक है ना, किसी ना किसी चीज़ में स्पेशलाइज्ड होती है, ठीक है ना। कुछ ना कुछ जैसे मिनरल रिसोर्सेज ज़्यादा हो सकते हैं किसी कंट्री में, या किसी कंट्री में टेक्नोलॉजी अच्छी हो सकती है जैसे कि, ठीक है। इसके बाद it benefit the world economy if different country practice specialization and division of labours of production of community. अगर हर कंट्री अपने पास एक स्पेशल चीज़ रखे ना और दूसरी कंट्री अपने पास स्पेशल चीज़ चीज़ रखे, हर कंट्री के पास अपनी स्पेशल चीज़ हो, कुछ ना कुछ अलग हो, तो क्या होगा कि हम लोग एक दूसरे की ज़रूरतों को क्या कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं, और ये दुनिया के लिए अच्छा भी है, ठीक है ना, कि जिसको जो प्रोडक्ट चाहिए वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में चले जा रहा है, इस तरीके से उस कंट्री में क्या जा रहा है, पैसा आ जा रहा है।
ओके ना, पैसा आ रहा है, कईयों को प्रोडक्ट जो चाहिए थे प्रोडक्ट मिल जा रहे हैं, ठीक है। तो इसी वजह से क्या है कि international trade क्या है, काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल है और काफ़ी अच्छा भी है, ठीक है। इसके बाद each kind of specialisation can give rise to trade. किसी भी तरीके का स्पेशलाइजेशन हो आपके पास, चाहे आपके पास ऑयल ज़्यादा है या आपके पास टेक्नोलॉजी अच्छी है, तो अगर किसी को वो चाहिए तो ये क्या बन जाता है आपके लिए, ये एक ट्रेड को बढ़ाने का जरिया बन जाता है। Okay, rise to trade. After this international trade is based on principle of comparative advantage, ठीक है। इसके बाद international trade is based on principle of comparative advantage, complementary and transferability of goods and services. International trade में हम ये तो करते हैं ना, गुड्स का आदान प्रदान वगैरह। Okay, after this here everyone should be mutual beneficial to trading partner. हर कोई क्या है, म्यूचुअली बेनिफिट है, जिसके पास सामान है वो बेचेगा और बदले में क्या लेगा, पैसा लेगा और उस पैसों से कुछ और खरीद सकता है, लाइक दिस। ओके, इसके बाद in modern time trade is the basic of world economic organisation, W M W E O, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन का क्या है, ट्रेड क्या है, एक बेसिक है, ठीक है। And it is related to the foreign policy of nation, ठीक है। जो दुनिया की फॉरेन पॉलिसीज होती है ना, उसमें ट्रेड का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है किसी भी कंट्री की फॉरेन पॉलिसी को डिफाइन करने में। ओके, इसके बाद with well developed transportation and communication system no country is willing to forgo the benefits derive from the party, participations in international trade, ठीक है ना। जब से Transport और कम्युनिकेशन अच्छा हुआ, ठीक है, लिंक अच्छे हुए कंट्रीज़ के बीच में, तो उसके बाद क्या हुआ कि हमारा जो international trade था काफ़ी ज़्यादा बढ़ा। और आज के समय में कोई भी कंट्री नहीं चाहती कि वो उसका जो पार्टिसिपेशन है international trade से वो ठप पड़ जाए, ठीक है। अगर इंटरनेशनल, international trade से आपका पार्टिसिपेशन ठप पड़ रहा है, इसका मतलब क्या है कि आप आइसोलेट हो गए हो पूरी दुनिया में। ओके, तो आइसोलेशन कोई भी नहीं चाहता है, समझ रहे हो बात को। तो ये क्या है कि international trade क्यों एग्जिट करता है, उसके लिए कुछ पॉइंट है, एग्जाम में आएगा वो लिखने के लिए सही है। कुछ क्या मतलब एनसीईआरटी में जितने भी गिवन थे सारे हमने कवर कर लिए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ से बन जाता है, आप उसको पढ़ लेना एक बार अच्छे से, ठीक है ना। कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो जाते हैं, ठीक है, कुछ भी पूछ सकता है आपका कि किसमें, सी यू ई टी के एग्जाम में, एम सी क्यूज़ वगैरह में, तो इसके लिए थोड़ा ध्यान से पढ़ना है इसको, एक एक लाइन को, ठीक है ना। एक बार पढ़ना, अच्छे से पढ़ना, याद हो जाएगा। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। After this basic of international trade, तो international trade का बेसिक क्या होता है कि differences in the natural resources, जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसमें जो डिफरेंसेस है वो आपका क्या हो सकता है, बेसिक हो सकता है किसका, international trade का। फॉर एग्जांपल जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स, आप लोग जानते हो कि भाई हर कंट्री का जो जियोलॉजी है अलग है, कहीं पे तेल ज़्यादा मिलता है, कहीं पे टीन ज़्यादा मिलता है, कहीं पे कॉपर ज़्यादा मिलता है, ठीक है ना। तो हर कंट्री क्या है जियोलॉजिकली अलग है, कहीं पे तेल ज़्यादा है, कहीं पे गैस ज़्यादा है, जैसे कि आप समझ सकते हो, ठीक है ना। मिनरल रिसोर्सेज बेस, ठीक है, topographical differences, in short diversity of crop, कहीं पे जो आपकी जो डाइवर्सिटी है क्रॉप की वो अलग होती है, कहीं पे क्रॉप ज़्यादा अच्छी होती है, कहीं पे नेचुरल रिसोर्सेज काफ़ी अच्छे होते हैं, ठीक है। एनिमल्स कहीं पे काफ़ी अच्छे से रेयर कर लिए जाते हैं, कहीं पे हो ही नहीं पाते, चाहे उनके पास ज़मीन भी हो, ठीक है। इसके बाद क्या, low land have greater agriculture potential, Jin countries के पास बहुत अच्छा लो लैंड वाला एरिया होता है, प्लेन एरिया होता है, उनके पास क्या है कि पोटेंशियल अच्छा है किसके लिए, एग्रीकल्चर के लिए, मतलब वहाँ पे एग्रीकल्चर गुड्स अच्छे होते होंगे, ठीक है। जहाँ पे माउंटेन वगैरह है तो वहाँ पे टूरिस्ट काफ़ी ज़्यादा आते हैं और उनके टूरिज्म को प्रमोट करते हैं। ये क्या हुआ, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर हुआ किसका, international trade का, ठीक है। इसके बाद दूसरा है मिनरल, ठीक है। मिनरल में हम जियोलॉजी से थोड़ा अलग बोल रहे हैं, यहाँ पर हम प्योर मिनरल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो हमको पता है कि, अ, मिनरल क्या है कि अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है वर्ल्ड में, ठीक है ना, कहीं पे बहुत ज़्यादा है, कहीं पे बहुत कम है, ठीक है। तो availability of mineral resources provide the base of industrial development, जहाँ मिनरल होगी वहाँ पे क्या है, इंडस्ट्रीज लग जाएगी, ओके। इसके बाद है क्लाइमेट। हम लोग जानते हैं भैया अलग अलग क्लाइमेट में क्या होता है कि अलग अलग तरीके के फ्लोरा फौना होते हैं, ठीक है, वो इस इलाके की स्पेशलिटी बनते हैं। इसके अलावा it also ensure diversity in the, uh, range of various product like wool production can take place in the cold region. हमको पता है कि भैया वूल उसी कंट्री में होगा ना जहाँ पर ठंडा होगा काफ़ी ज़्यादा, ठीक है ना। बनाना, रबड़, कोकोआ, ठीक है ना, ये सब कहाँ होते हैं, आपके ट्रॉपिकल रीजन में होते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ की क्या है, अलग-अलग स्पेशलाइजेशंस हैं, वो अलग-अलग जगह पे ही हो सकती है, अलग-अलग क्लाइमेट में ही हो सकती है। तो क्लाइमेट क्या है, ये भी एक इंपॉर्टेंट, आपका मतलब रोल प्ले करता है किसमें, international trade में, ओके। ओके, तो इसके बाद हम लोग, अ, जो हमारा दूसरा फैक्टर है international trade में वो देख सकते हैं, वो है पॉपुलेशन फैक्टर, ठीक है। पॉपुलेशन को डिफाइन करते हैं सबसे पहले हम लोग कल्चर की मदद से, कल्चरल फैक्टर की मदद से। तो क्या होता है, कल्चर क्या है, culture is a distinctive form of art and craft develop in the certain culture, ठीक है। कल्चरल फैक्टर क्या है, distinctive form of art and craft है जो डेवलप होता है कहाँ पे, सर्टेन कल्चर में, which are valued the world over. Example China produces the finest porcelains and brocades, ठीक है। चाइना के अंदर हमको पता है कि जो फाइनेस्ट क्वालिटी के जो प्रोक्लेन और ब्रोकेट्स होते हैं, जो बर्तन होते हैं चीनी मिट्टी के, वो बनते हैं। Carpets of Iran are famous, जो कारपेट्स वगैरह होती है, कालीन वगैरह ईरान की फेमस है, ठीक है ना। While North Africa leather work, जो नॉर्थ अफ्रीका में लेदर वर्क है काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। इंडोनेशिया का जो बाटिक क्लोथ है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। ये क्या हो गया कि वो कल्चरल फैक्टर्स जो international trade को बढ़ावा देते हैं। समझ रहे हैं आप बात को कि मतलब किसी जगह में कोई चीज़ बहुत अच्छी मिलती है तो जो पूरी दुनिया है ना उसको वो चीज़ चाहिए उस जगह से, ठीक है। ये क्या हो गया, कल्चरल फैक्टर। समझ गए आप इसके अंदर जो एग्जाम्पल थे उसको एक बार पढ़ना जरूरी है ना, एक बार पढ़ लोगे तो याद हो जाएगा कि कल्चरल फैक्टर के अंदर लिखना क्या है, ठीक है। असल में एनसीईआरटी क्या जानना चाह रही है आपसे। इसके बाद है साइज़ ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है। साइज़ ऑफ पॉपुलेशन भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है international trade में, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री है have large value of internal trade, जो मतलब डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री होती है, पॉपुलेशन बहुत है, उनका इंटरनल ट्रेड ही बहुत ज़्यादा हो जाता है, बट जो अब उनका एक्सटर्नल ट्रेड है थोड़ा कम हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल ये एक कंट्री है, बहुत पॉपुलेशन है यहाँ पे, तो ये जो बनाएगी ना सामान ज़्यादातर इसका इंटरनली कंज्यूम हो जाएगा, ठीक है, तो वो बेच कम पाएगी, इसके वजह से कहना है इसकी जीडीपी में काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा, ये ये कहना चाह रहा है, ठीक है ना। हमेशा ये बात सच नहीं होती और हमेशा झूठ भी नहीं होती है, मैक्सिमम टाइम सच ही होती है, okay. Because most of the agriculture and industrial production, जो भी एग्रीकल्चर में बनाएगी या इंडस्ट्रीज में बनाएगी ज़्यादातर, इनका लोकल मार्केट ही क्या कर लेगा, कंज्यूम कर लेगा, ठीक है। इसके अलावा जो standard of living of, uh, good population determines the, uh, demand for better quality imported product. अगर हम बात करते हैं गुड पॉपुलेशन की, जहाँ पर पॉपुलेशन सही हो, स्टैंडर्ड सही हो उनका, तो उन लोगों को क्या चाहिए होते हैं, एक प्रोडक्ट चाहिए होते हैं बहुत सारे जो वो बाहर से मंगाते हैं। पर जिस कंट्री में ऑलरेडी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होगी ना, तो उसका इंटरनल कंजम्पशन ही बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो प्रोडक्ट बाहर से मंगा नहीं पाएगी। समझ रहे हैं बात को।
ओके, इसके बाद with low standard of living only a few people can afford and buy costly imported good. तो जहाँ पे क्या है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, कम है, ठीक है ना, या लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे लोग बाहर से महंगे इंपोर्टेड गुड्स को बाय नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये क्या था, साइज ऑफ पॉपुलेशन का फैक्टर था। इसके अंदर क्या लिखना है, होप कि यू अंडरस्टैंड। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा स्टेज ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो भैया स्टेज ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या कह रहा है, समझते हैं। तो at a different stages of economic development, development of country, the nature of item traded undergo changes. हर एक स्टेज में किसी कंट्री के पास पैसा ज़्यादा आ रहा है तो वो सामान भी ज़्यादा मंगाएगा, ठीक है ना। किसी कंट्री के पास क्या है, पैसा कम है तो वो सामान भी क्या मंगाएगा, कम मंगाएगा या नहीं मंगाएगा। मतलब ये एक बात हो गई ना कि हर एक स्टेज में क्या होगा, आपका जो सामान का ट्रेड का ट्रेड जो है वो आपका चेंज होता रहेगा, ठीक है ना, कभी भी सामान नहीं रहेगा। For example in agriculture, agriculture imported country agro product are exchange for manufacturing good. जिस कंट्री में एग्रीकल्चर अच्छा होता है ना, वो लोग क्या करते हैं कि मैन्युफैक्चर्ड गुड जैसे कार, बाइक एक्सेट्रा, कंप्यूटर वगैरह वो ज़्यादा मंगाते हैं और एग्रीकल्चर के गुड्स को बेचते हैं, ठीक है। Whereas industrialise nation export machinery, जो इंडस्ट्रियलाइज नेशन होते हैं जहाँ पे इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा हो जाती है, वो क्या करते हैं, मशीनरी को कहीं से इंपोर्ट करते हैं अपनी कंट्री में, और जो फिनिश प्रोडक्ट है, ठीक है ना, जो फाइनल प्रोडक्ट आया उसको वापस बेचते हैं दूसरी कंट्रीज़ में, ठीक है ना। इतना समझ गए। इसके बाद है एक्सटेंट ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट। तो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है can boost trade in developing countries which lack in capital required for the developing of mining, oil drilling, heavy engineering, lumbering, plantation, agriculture. Suppose करो कि एक कंट्री है जिसके पास नेचुरल रिसोर्सेज है, बस उसके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, तो ये क्या करेगी कि फॉरेन कंपनी से बोलेगी कि आओ भैया हमारे वहाँ इंडस्ट्रीज़ वगैरह सेटअप वेटअप कर दो, ये कर देगी। इसके बदले क्या है कि प्रॉफिट आधा आधा कर लेंगे, आधा तुम्हारा आधा हमारा करके, ठीक है ना। इस तरीके से क्या है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या है, कई बार हेल्प करता है किसको, कंट्री के डेवलपमेंट में। ओके, समझ में आई बात। The industrial nation ensure import of food stuffs. जो इंडस्ट्रियल नेशन होते हैं वो लोग फूड स्टफ्स को मंगाते हैं अपने वहाँ, ठीक है, मिनरल्स मंगाते हैं and create market for finish product. फिर उन फूड से उनको पैकेज करके बेच देते हैं या मिनरल को प्रोसेस करके बेच देते हैं, ठीक है। तो ये एंटायर साइकिल क्या है, steps of volume trade between nation. तो ये सब क्या है कि एक तरीके से चलते रहता है वॉल्यूम का ट्रेड का दुनिया भर में, ठीक है ना। आप ये मंगाओ हम ये बेचेंगे, फिर ये होगा ये हो जाएगा, ओके, लाइक दैट. इसके बाद है ट्रांसपोर्ट, ठीक है। In older time lack of adequate and efficient means of transport restricted trade to local areas. पहले समय में क्या होता था ना कि ट्रांसपोर्टेशन बहुत कम था या बहुत वीक था, तो जैसे एक जगह से दूसरी जगह इंसान नहीं जा पा रहा, ठीक है ना। तो जब रोड वगैरह नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, तो इंसान जा ही नहीं पा रहा, तो भैया ट्रेड कैसे होगा। तो ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन क्या है ना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और आपस में लिंक्ड है बहुत अच्छे से, ठीक है ना। Only a high value item, example gems, silk, spices, यही ट्रेड होती थी लंबी डिस्टेंस तक का, क्योंकि इसमें प्रॉफिट बहुत ज़्यादा था। बाकी चीज़ें क्या थी, वो जब रेल का एक्सपेंशन हुआ, ओशन में ट्रांसपोर्ट बढ़ा, एयर ट्रांसपोर्ट आया, बेटर मीन्स ऑफ रेफ्रिजरेशन आया ना, फ्रिज वगैरह, ताकि आपको मीट ट्रांसपोर्ट करना है तो आप रेफ्रिजरेटर में कर सकते हो, प्रिजर्वेशन होने लगा, ठीक है ना। तो trade word experience special expansion, इसके वजह से क्या हुआ कि ट्रेड को एक स्पेशल क्या मिला, एक बूस्ट मिला, ठीक है, ट्रांसपोर्ट के वजह से।
इतना से बच गए, आगे बढ़ते हैं। Important aspect of international trade. तो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है भैया international trade की, वो देखते हैं। तो international trade है थ्री इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, ठीक है। वॉल्यूम है एक, दूसरा है सेक्टरल कंपोजिशन, तीसरा है डायरेक्शन ऑफ ट्रेड। ओके, तो उसमें पहला देख लेते हैं वॉल्यूम ऑफ ट्रेड। तो भैया वॉल्यूम ऑफ ट्रेड क्या होता है, ये कैसे इंपैक्ट करता है आपके international trade को, वो देख लेते हैं। The actual tonnage of goods trapped make up the volume, ठीक है। जो एक्चुअल मतलब जो हम ट्रांसपोर्ट करते हैं बहुत भारी समाज का सामान का, वो क्या होता है, वॉल्यूम दिखाता है उसका। However services traded can not be measured in tonnage. अगर हम बोले कि वैल्यू की बात करें ना, कि पैसों की बात करें या वेट की बात करें, तो जैसे हम सर्विसेज देते हैं ना, जो सर्विस बेस्ड कंपनी है, चाहे वो टीचर की जॉब हो या प्लम्बर की जॉब हो, तो इसको हम कहना कि हम इसको वैल्यू में नहीं देख सकते हैं, टन में नहीं देख सकते हैं। Okay, and therefore the total value of goods and services traded is considered to be the volume of trade, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं ना कि जितना भी हमारा गुड्स हैं या सर्विसेज है, इनको साथ में हम लोग वॉल्यूम ऑफ ट्रेड में बोलते हैं, ठीक है। इसको हम कभी भी टनेज में मेजर हमेशा नहीं कर सकते हैं, समझ रहे हैं बात को। ये क्या आपका वॉल्यूम ऑफ ट्रेड क्या होता है, volume of trade goods plus services, ठीक है ना, इसी को हम बोलते हैं वॉल्यूम ऑफ ट्रेड। ओके, इसके बाद क्या है, कंपोजिशन ऑफ ट्रेड, ठीक है। कंपोजिशन ऑफ ट्रेड क्या है, the nature of goods and services imported and exported by countries have undergone changes, ठीक है। जो हम गुड्स मंगाते हैं, कंट्री के साथ ट्रेड करते हैं, वो हमेशा चेंज होते रहता है, ठीक है। During the last century trade of primary product was dominant in the beginning of last century. पहले क्या हुआ कि जो प्राइमरी प्रोडक्ट थे ना, जैसे ये रोटी, गेहूँ, आटा वगैरह वगैरह, इनका ट्रेड बहुत ज़्यादा होने लगा स्टार्टिंग में। बट बाद में क्या हुआ कि जब मैन्युफैक्चरिंग गुड्स थे उसका जो ट्रेड था वो काफ़ी ज़्यादा गेन हुआ, ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गया, ठीक है। इसके बाद through the manufacturing sector command the bulk of global trade, service sector which include level of transportation and other commercial services have been showing an upward trend, ठीक है ना। बाद में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था, जो ग्लोबल ट्रेड में जो सर्विस सेक्टर वगैरह आया, जो ट्रैवलिंग वाला सेक्टर आया ना, ट्रेड एंड ट्रेवल वाला, ट्रांसपोर्टेशन, कॉमर्शियल सर्विसेज, ये क्या हुआ, इनका ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। कंपोजिशन ऑफ ट्रेड में इनका हिस्सा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, किसका, टूरिज्म का, सर्विसेज का, ठीक है ना, कॉमर्शियल सर्विसेज का, ट्रांसपोर्टेशन का, इन सब का, ठीक है ना। समझ में आई बात कि वॉल्यूम ऑफ ट्रेड में हम क्या देखते हैं, ठीक है ना, सर्विसेज प्लस गुड को देखते हैं, कंपोजिशन में नई नई चीज़ें कौन सी आई है। इसके बाद देखते हैं डायरेक्शन ऑफ ट्रेड। तो हिस्टोरिकली पहले के समय में क्या होता था कि developing countries of the present, जो आज के डेवलपिंग कंट्रीज है, use to export valuable goods, वो वैल्यूएबल गुड को एक्सपोर्ट करती थी बाहर को, ठीक है ना, which are which are exported to the European countries, जो यूरोपियन कंट्रीज़ को क्या करी जाती थी, एक्सपोर्ट करी जाती थी। इसके बाद during the nineteen century there was a reversal in the direction of trade. Nineteen century में क्या हुआ कि जो डायरेक्शन ऑफ ट्रेड था उसमें थोड़ा सा रिवर्स आया। कैसा रिवर्स आया कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ है इनने क्या करने लगे कि ये स्टार्टेड एक्सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरिंग गुड। इसके बाद क्या हुआ, जो मैन्युफैक्चर गुड थे उनको यूरोपियन कंट्रीज़ क्या करने लगी, अपना एक्सपोर्ट करने लगी, ठीक है, for exchange of food stuff, जो फूड वगैरह है उनके लिए इनको एक्सपोर्ट करने लगी या रॉ मटेरियल के लिए फ्रॉम द कॉलोनीज, कॉलोनीज से। Okay, after this Europe and USA क्या था, अ, बाद में इमर्ज हुए ऐसा major trade partner in the world. दुनिया के अंदर काफ़ी मतलब मेजर ट्रेड पार्टनर के तौर पे कौन उभरे थे, यूरोप और यूएसए वगैरह, ठीक है ना। एंड वर द लीडर्स, ठीक है, ये लीडर्स थे किसके, ट्रेड और मैन्युफैक्चरिंग गुड का, ठीक है। उस समय पे एशिया की एक कंट्री थी जापान, जापान भी क्या था, थर्ड इंपोर्टिंग ट्रेड कंट्री हुआ करती थी, ठीक है, हिस्टोरिकली। ओके, तो डायरेक्शन ऑफ ट्रेड समझे, सबसे पहले क्या होता था, ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा होता था, ठीक है। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ जो थी वो एक्सपोर्ट करती थी वैल्यूएबल गुड को, आर्टिफैक्ट को सबसे पहले, ठीक है ना। जैसे हम लोग ने कुछ एक्सपोर्ट करने लगे, ठीक है, जैसे कॉटन वगैरह, कपड़े वगैरह। लेकिन बाद में क्या होने लगा कि जब मशीन वगैरह आने लगी तो यूरोपियन हमको वापस क्या करने लगे, नाइनटीन सेंचुरी के बाद ये हमको ट्रेड वापस बे-, हमको अपना सामान बेचने लगे और हमसे क्या लेने लगे, फूड वगैरह लेने लगे अपने सामान के बदले, ठीक है ना। उसके बाद क्या हुआ कि यूरोप एंड यूएसए क्या था, इमर्ज हुए as a major trade partner in the world and were leaders in the trade manufacture good. समझ गए इतना। बाद में हमें ये भी पता लगा कि जो जापान थी उसमें हमें थर्ड इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग कंट्री हुआ करती थी। ओके, इतने समझ गए। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो भैया बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है समझ लेते हैं इसको। तो balance of trade record the volume of goods and services, ठीक है। बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या एक रिकॉर्ड है किसका, वॉल्यूम ऑफ गुड का और सर्विसेज का, दोनों को साथ में लेंगे, ठीक है। जो हम इंपोर्ट करते हैं, क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, एज वेल एज एक्सपोर्ट, जो हम इंपोर्ट भी करते हैं साथ ही साथ एक्सपोर्ट भी करते हैं by one country to other countries. Okay, तो समझ गए बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है। मेरे पास गुड्स और सर्विसेज है जो मैंने आपको दी और जो मैंने आपको ली, ठीक है, जो आपसे ली, ठीक है, ये क्या हो गया, बैलेंस ऑफ आपका ट्रेड हो गया, ठीक है। इसके बाद इसके आगे देखते हैं, the value of imports is more than the value of countries export, ठीक है। आप जो सामान मंगा रहे हैं ना वो क्या है, ज़्यादा है, और जो सामान बेच रहे हैं वो क्या है, कम है, ठीक है। तो कंट्री हैविंग द नेगेटिव और अनफेवरेबल ट्रेड, एग्जाम में आएगा सी यू ई टी में, what condition favours the unfavourable balance of trade. तो भैया कौन सी कंडीशन में अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है, जब अब आप क्या करते हो, मंगाते ज़्यादा हो और बेचते क्या हो, कम हो, ठीक है ना, बेचते कम हो और मंगाते ज़्यादा हो, समझ रहे हो बात को। जब इंपोर्ट आपका ज़्यादा होता है और एक्सपोर्ट कम होता है। इसके बाद द वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट, जो आप सामान बेच रहे हो अगर वो ज़्यादा है देन वैल्यू ऑफ इंपोर्ट, ठीक है ना, मंगा कम रहे हो बेच ज़्यादा रहे हो, then the country is positive, तो आप पॉजिटिव हो भैया, आप ज़्यादा सामान बेच रहे हो, आप क्या हो, फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड में हो, ठीक है ना, आपका बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है, काफ़ी अच्छा है, ठीक है। आसान लैंग्वेज में समझना इसको, ठीक है। गुड्स और सर्विसेज जो आप बेच रहे हो और जो आप ले रहे हो, इसी को हम बैलेंस ट्रेड बोलते हैं। जो आप बेच रहे हो अगर वो क्या है, ज़्यादा है, ठीक है, और जो आप मंगा रहे हो वो क्या है, कम है, ठीक है, वो कम है और ये ज़्यादा है, तो आप क्या हो, फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड हो। एग्जाम में आएगा फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, तो भैया लिख देना एक नंबर का, या एमसीक्यूज में आएगा तो भूलना मत क्या होता है करके, खाली कॉन्सेप्ट समझना है इसका। इसके बाद a negative balance would mean that the country spend more on buying, ठीक है ना। नेगेटिव बैलेंस का मतलब क्या होता है कि कंट्री ज़्यादा सामान बाय कर रही है, बाहर से खरीद रही है, देन इट कैन सेल, ठीक है, सेल कम कर रही है, ठीक है ना, तभी तो भैया नेगेटिव बैलेंस है, सेल कम कर रही है तो पैसा कम कमा रही है ना, बाय ज़्यादा कर रही है तो इसका मतलब पैसा ज़्यादा खर्च कर रही है, जितना कमा नहीं रही है उससे ज़्यादा क्या कर दे रही है, खर्च कर दे रही है।
This would ultimately lead to the exhaustion of financial reserve, ठीक है, जो आपके पास फाइनेंशियल रिजर्व है, जो आपके नेचुरल रिजर्व है, जिनके बदले आप पैसा उठा रहे हो मार्केट से, क्या होता है इसके बाद उनका धीरे धीरे खात्मा होने लग जाता है और धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाते हैं। Exhaustion of the financial reserve होता है लास्ट में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद after this types of international trade, तो भैया टू टाइप के होते हैं आपके international trade. पहला होता है बायलैटरल ट्रेड। तो बायलैटरल ट्रेड क्या होता है, दो कंट्रीज़ के बीच में होता है जो वो आपस में करती है, ठीक है ना। They enter into the agreement, यहाँ पर हम एक एग्रीमेंट को साइन करते हैं, ठीक है। तो ट्रेड स्पेसिफाई कम्युनिटी, कोई स्पेसिफिक आपकी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी होती है उसके लिए, ठीक है ना। For example a country A may agree to trade some raw material. Country A ने कहा, क्या कहा कि हम लोग एक रॉ मटेरियल को क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे और एग्री हो गए उसमें, ठीक है ना, with agreement to purchase some other specify item to country B, ठीक है ना। आ, हम इस सामान को बेचेंगे और आपसे ये सामान को वापस में खरीदेंगे। यही क्या हो गया आपका बायलैटरल ट्रेड, ठीक है ना। इनके बीच में क्या हुआ है, एक एग्रीमेंट हुआ है। क्या हुआ है, एग्रीमेंट हुआ है। समझ गए बात को। यही क्या है बायलैटरल ट्रेड, जो कितनी कंट्रीज के बीच में होता है, दो कंट्रीज के बीच में। इसके बाद आपका मल्टीलेटरल ट्रेड। तो भैया मल्टीलेटरल ट्रेड क्या हुआ, मल्टीलेटरल ट्रेड क्या है, As the term suggests, multilateral trade is conducted with many trading countries. यहाँ पर एक दो नहीं होती, बहुत सारी कंट्रीज होती है, ठीक है ना। ये कंट्रीज क्या करती है, आपस में मिलकर ट्रेड करती है, ठीक है। The country may also grant the status of most favourable nations, ठीक है। यहाँ पर एक मोस्ट फेवरेबल नेशंस का आपका स्टेटस भी दे सकती है कंट्री कुछ कंट्रीज़ को। जैसे एक कंट्री है ए, इसने दो चार कंट्रीज़ को, ठीक है, ये ये ठीक है ना, ये इनको क्या दे दिया, मोस्ट फेवरेबल नेशन का एडवांटेज दे दिया। तो ये लोग सामान को ईजिली यहाँ पे क्या कर पाएंगे, अपने एक्सपोर्ट कर पाएंगे। ओके, समझ गए बात को, ठीक है। यही क्या होता है आपका मोस्ट फेवरेबल नेशन, जिनको आप लोग क्या देते हो, हक देते हो अपनी कंट्री में सामान को ईजिली एक्सपोर्ट करने का, समझ गए, ठीक है। यही क्या है आपके ट्रेडिंग पार्टनर भी होते हैं। क्या होते हैं, ट्रेडिंग पार्टनर भी होते हैं। और ये जो मोस्टली मोस्ट फेवरेबल नेशन है, ये आपके ट्रेडिंग पार्टनर को जो आपके साथ ट्रेड वगैरह करते हैं उन्हीं को ही दिया जाता है। ओके ना, समझ रहे हो बात को। अब आगे बढ़ते हैं। After this case for free trade, ठीक है, फ्री ट्रेड क्या होता है भैया उसको समझते हैं और उसका केस क्या है, ठीक है। The act of opening up of economy for trading is known as free trade, ठीक है ना। अपनी जो इकोनॉमी है ना उसको ट्रेडिंग के लिए खोल देना, इसी को क्या बोलते हैं, फ्री ट्रेड बोलते हैं, या फिर ट्रेड लिबरलाइजेशन बोल देते हैं कि भैया हमारी कंट्री है, आओ व्यापार करो, हम भी करेंगे तुम भी करो वगैरह वगैरह। यही क्या हो गया, फ्री ट्रेड हो गया, ठीक है। This is done by bringing down trade barriers like tariffs. जो आप टैक्स वगैरह लगाते हो बाहर की कंपनीज में कि भैया आप हमारी कंट्री में आके दिखाओ, यहाँ पर कंपनी लगाओ, हम आप पे इतने ट्रैफिक लगाएंगे कि आप लगा ही नहीं पाओगे अपनी कंपनी को। तो ट्रेड जो बैरियर है उसको आप ट्रैफिक को कम लगा के भी अच्छा कर सकते हैं या उसको हटा सकते हैं। किसको, ट्रेड बैरियर को। बैरियर क्या हुआ भैया, रुकावटें, ठीक है। रुकावट को हटाना है तो क्या करोगे भैया, ट्रैफिक को कम करोगे। ओके, इसके बाद trade liberalisation allow goods and services from everywhere to compete with domestic product and services. Trade liberalisation में क्या होता है कि आप बाहर की कंपनीज को बोलते हो कि आओ भैया हमारी कंपनी में आके कम्पीट करो, आप भी कंपनी लगाओ, आप भी लगाओ वगैरह वगैरह, ठीक है ना। और आप हमारे डोमेस्टिक प्रोडक्ट और सर्विसेज के साथ क्या करो, कम्पीट करो। Okay, after this globalisation along with free trade. Globalisation पता है ना आपको क्या होता है कि ये कंट्री है, ये एक कंट्री है, ये क्या कंट्री है, ये एक कंट्री है, ये सारी कंट्री आपस में क्या इंटर रिलेटेड है, ये एक पार्ट है ग्लोबलाइजेशन का। तो globalisation along with free trade, globalisation free trade के साथ मिलकर क्या करता है, can adversely affect the economies of developing countries. Developing countries की इकोनॉमी को अफेक्ट कर सकता है by not giving equal playing field, ठीक है, by imposing condition which are unfavourable, कुछ कंडीशन लगा के जो अनफेवरेबल है। फॉर एग्जांपल ये एक कंट्री है जो डेवलपिंग है, यहाँ से बाहर से कंपनी आई, बहुत पैसा है इसके पास, ठीक है ना, इसने अपना सामान यहाँ डंप कर दिया, बेच दिया, तो इनकी जो डोमेस्टिक कंपनी थी उनको क्या हो गया, नुकसान हो गया, डाउनफॉल हो गया। तो ये कंट्री क्या कर रही है, इस कंट्री को डोमिनेट कर रही है। ये एक तरीके से अनफेवरेबल का एग्जाम्पल है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल और भी हो सकते हैं, तो आगे देखते हैं। But free trade should not only let rich countries enter the market. Free trade की वजह से खाली इतना नहीं होता कि रिच कंट्रीज मार्केट में आती है, but also allow developed countries to keep their own market protected from the foreign product. ठीक है, कभी बार क्या होता है कि जो ट्रेड, जो आपका फ्री ट्रेड है ना, इसके वजह से डेवलपिंग कंट्रीज होती है ना, वो अपना मार्केट बचा ले रही है, ठीक है ना, ठीक है, अपना मार्केट बचा ले रही है और साथ ही साथ दूसरों के मार्केट में भी क्या कर रही है, डोमिनेट कर दे रही है। तो ये क्या है, एक फ्री ट्रेड का यहाँ पर एक नुकसान है। Okay, after this countries also need to be cautious, ठीक है, about the dumping good. Dumping goods के लिए भी क्या करना पड़ता है, कॉशियस होना पड़ता है। As along with free trade dumped dumped goods of cheaper price can harm domestic market. वही बात है ना भैया, ये कंट्री, कंट्री है एक डी, ठीक है ना, कंट्री डी क्या डेवलप्ड है, ये कंट्री है क्या ए, ठीक है, तो डी के पास बहुत सारे प्रोडक्ट बना रही है बल्क में, यहाँ आके डंप कर दे रही है सस्ते में, ठीक है, डंप कर दिया सस्ते में, उनकी डोमेस्टिक कंपनीज क्या हो गई, खत्म हो गई, ठीक है। तो कंट्रीज़ को क्या करना पड़ता है, जो ये डंपिंग गुड है ना, जो आपकी कंट्री में आके सामान को सस्ते दामों में बेच दे रहे हैं, ठीक है ना, बहुत सारे सामानों को और फ़ायदा उठा के चले जा रहे हैं, तो इसकी वजह से आपकी जो कंट्री की कंपनी है ना, जो आपकी जो कंट्री के अंदर जो वर्क करने वाली फैक्ट्रीज है ना, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है, डोमेस्टिक जॉब्स को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है, ठीक है। तो आपको इससे भी सावधान रहना पड़ता है, फ्री ट्रेड के कुछ ये नुकसान है, ठीक है। इसके बाद डंपिंग क्या होता है भैया, the practice of selling a commodity, किसी सामान को बेचना इन टू कंट्रीज़, ठीक है ना, दो कंट्रीज़ के बीच में जो होता है, ठीक है ना, at a price that differ from the for reasons not related to cost is called dumping, ठीक है। यहाँ पर आप कॉस्ट की बात नहीं कर रहे हैं मोस्टली, ठीक है ना, यहाँ पर सामान को डंप करने की बात कर रहे हैं, ठीक है। The practice of selling of commodity in two countries as price that differ for the reasons that are not related to cost, okay, it called dumping. जो हमने एग्जाम्पल देखा था अभी तक वही डंपिंग है, ठीक है। प्रॉपर डेफिनेशन कैसे लिखते हैं, होप यू अंडरस्टैंड। अब आगे बढ़ते हैं। आफ्टर दिस एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ट्रेड को देखती है, वो है आपकी world trade organisation W T O, ठीक है, इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ था कि in 1948 to liberalise the world from high custom tariff and various type of restriction. पहले क्या था ना कि जो ट्रेड था बहुत कम था, तो कंट्रीज जो थी बाहर की कंपनीज में ट्रैफिक वगैरह बहुत ज़्यादा लगा देती थी। तो उसको रोकने के लिए, ट्रेड को बढ़ाने के लिए क्या हुआ कि एक general agreement for traffic and trade G A T T इस नाम से कंपनी फॉर्म हुई, ठीक है ना, बाय सम कंट्रीज़। सबसे पहले डब्ल्यू टी ओ नहीं आया था, सबसे पहले क्या आया था, जी ए टी टी आया था, general agreement for trade and traffic या ट्रैफिक एंड ट्रेड। भैया इसकी डेफिनेशन को सही सही याद कर लेना, एग्जाम में आ सकता है, एम सी क्यूज़ में पूछ सकता है क्या होता है, ये कब बना था ये भी याद रख लेना, 1948 में। सी यू ई टी में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बाहर से नहीं आएंगे, यही आएगा, यहीं पर ही कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, तो in 1994 it was decided by members, member country to set up a permanent institution. ठीक है, 1994 में जो मेंबर्स कंट्री थी उनने बोला कि एक परमानेंट इंस्टीट्यूशन बनाते हैं भैया for looking after the promotion of free and fair trade among nations. ठीक है ना, नेशन के बीच में एक फ्री का ट्रेड हो या एक साफ सुथरा मतलब एक ओपन ट्रेड हो, उसके लिए क्या बनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं अच्छी सी, ठीक है ना। And the GATT was transfer, तो इसके लिए गेट को क्या करने कर दिया गया कि ट्रांसफ़र कर दिया गया इनटू वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, 1994 में जो मेंबर कंट्री थी उनने गेट को, जी ए टी टी को ही ट्रांसफ़र करके क्या बना दिया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना दिया। कब, वन फर्स्ट जनवरी 1995 को, डेट याद रखना, फर्स्ट जनवरी 1995 को डब्ल्यू टी ओ क्या बन गया था भैया, ठीक है ना, क्या बन गया था, बन गया था डब्ल्यू टी ओ। कब, 1995 को। ठीक है, किससे ट्रांसफ़र हुआ था, गेट से, जी ए टी टी से। ठीक है, इसके बाद W T O is the only international organization dealing with global rules of trade between nation. जो ट्रेड होता है ना डिफरेंट नेशंस के बीच में, उसमें जो मेन ऑर्गेनाइजेशन है जो उसको डील करती है कौन सी है भैया, डब्ल्यू टी ओ। बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, याद रख लेना इसको। तो डब्ल्यू टी ओ क्या देखती है भैया, डब्ल्यू टी ओ कवर करती है जो सर्विसेज हम करते हैं, टेलीकम्युनिकेशन, बैंकिंग वगैरह, या जो अलग अलग तरीके के अदर इश्यूज आते हैं ना, सच एज इंटेलेक्चुअल राइट्स वगैरह, इनको क्या करती है, देखने का काम करती है कौन, W T O. Okay, W T O का हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, कोई पूछेगा तो सी यू ई टी में या आपके एम सी क्यूज़ में ही, तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है इसका हेडक्वार्टर। ओके, इसके बाद 164 कंट्रीज़ क्या है डब्ल्यू टी ओ की मेंबर्स हैं आज के समय में 2016 तक का। ठीक है, ये अभी का डाटा नहीं है, 2016 तक का डाटा है। ओके, इसके बाद इंडिया भी क्या है इसका मेंबर है डब्ल्यू टी ओ का। ओके, एग्जाम में आ सकता है एम सी क्यूज़ में India is a member of W T O, yes या नो, तो क्या लिखोगे भैया, यस है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है रीजनल ट्रेड ब्लॉक। तो भैया रीजनल ट्रेड क्या होता है ना कि भैया दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, तो उन कंट्रीज़ ने क्या किया कि कुछ कंट्रीज़ ने मिलकर अपने आपस में ब्लॉक बना लिए कि हम लोग आपस में फ्री ट्रेड करेंगे एक दूसरे से। ओके, ठीक है, यही है कि आपके रीजनल ट्रेड ब्लॉक, ठीक है ना। तो इनको पढ़ लेते हैं। तो जो रीजनल ट्रेड ब्लॉक है have come up in order to encourage trade between countries. In regional trade block की वजह से क्या होता है भैया, आपस में ये लोग ट्रेड करते हैं, ठीक है ना, काफ़ी अच्छा ट्रेड करते हैं, सस्ते में करते हैं, फ़ायदा होता है एक दूसरे की इकोनॉमी को। विद जोग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी, जिनकी जो मतलब भौगोलिकता है ना वो आसपास वाली कंट्री है, नेबरिंग कंट्रीज है, पड़ोसी जो कंट्रीज होती है ना उनके साथ ट्रेड करते हैं।
Similarity and complementarity in trading items and to curb restriction of trade in developing countries, ठीक है ना। तो या जो आपका रिस्ट्रिक्शन जो पड़ता है ना डेवलपिंग कंट्रीज़ में, ठीक है ना, जो ट्रेड का रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है, जो कॉम्प्लीमेंट्रिटी है, ठीक है, जो प्रॉक्सिमिटी है, उनको ध्यान में रखते हुए क्या होता है कि इनके बीच में क्या होता है, ट्रेड वगैरह होता है, ठीक है। After this today 120 regional trade blocs generate 52% of world trade, ठीक है ना। 52% वर्ल्ड ट्रेड जो है वो 120 रीजनल ट्रेड मिलके आपस में बनाते हैं। समझ गए कि 120 रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स क्या कर रहे हैं आपस में, 52% वर्ल्ड ट्रेड को क्या कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं या कवर कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, these trading blocs developed as response to the failure of global organisation. ये जो रीजनल ट्रेड ब्लॉक है ना भैया, ये क्यों बने, क्योंकि भैया जो कभी कभार जो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है जैसे डब्ल्यू एम ओ, वो कुछ कंट्रीज़ को फेवर कर रही है, कुछ को नहीं कर पा रही है, ठीक है ना। कई बार जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है उनको नुकसान हो जाता है इसके वजह से, ठीक है। तो उसी को काउंटर करने के लिए लोग आपस में अपनी खुद की ट्रेडिंग ब्लॉक बना लेते हैं लोकल लेवल में, समझ गए, ताकि आपका जो लोकल ट्रेड है ना वो आगे स्पीड अप हो सके। इतना समझ गए। इसके आगे देखते हैं। इसके बाद ये आपका क्या है कि कुछ रीजनल ब्लॉक्स है, उनके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, उनके अंदर फाउंडिंग मेंबर्स क्या है ना, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें एक्सप्लेनेशन जैसा कुछ भी नहीं है, इनको बस एक बार देख लो, रोज़ पढ़ते रहना। जैसे यहाँ पर क्या है, एशियन, ठीक है, तो एशियन क्या होता है, association of South East Asian Nations, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, जकार्ता। जकार्ता क्या है, कैपिटल है इंडोनेशिया की, वहाँ पर है। इसके मेंबर्स देख लेना जितने भी हैं, ठीक है ना, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मेंबर्स हैं जिसमें इंडिया शामिल है वो तो आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है ना। कब फॉर्म हुआ था, अगस्त 1967 को, ठीक है। कम्युनिटीज़ क्या है इनके बीच में, व्यापार किन चीज़ों का होता है वो देखना पड़ेगा। अदर एरियाज ऑफ कॉपरेशन वो देखने पड़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा सी आई एस, ठीक है ना, सी I S क्या होता है आपका, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट, ठीक है ना। वो जो आपका यू एस एस आर था ना, यू एस एस आर रशिया वाला जो पहले वाला, उसके अंदर जो कंट्रीज आती थी वो इसकी मेंबर्स हैं, ठीक है ना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, मिन्स्क में है, बेलारूस में है, ठीक है। कौन कौन सी कंट्रीज आती है इसके अंदर, कम्युनिटीज़ क्या है, ठीक है ना। ये अदर एरिया ऑफ कॉपरेशन क्या है इसका, यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम में। कम से कम हेडक्वार्टर तो याद कर ही लेना भैया हर कंट्रीज़ के, ठीक है ना, बाकी करो ना करो, ठीक है। इसके अलावा मेंबर कंट्रीज़ कौन सी है, खाली एक बार देख लेना ये, ठीक है। इसके अलावा ओरिजिन कब हुआ था ये इंपॉर्टेंट बन जाता है जिसका दिया है, ठीक है ना। तो अभी हमने देखा था यूरोपियन यूनियन का ओरिजिन कब हुआ था भैया, मार्च 1957 में हुआ था, ओके, समझ गए बात को, कब हुआ था, मार्च 1957 को इसका ओरिजिन हुआ था, ठीक है ना। किस नाम से हुआ था, ई ई सी के नाम से, ई ई सी के नाम से, ठीक है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक कंट्रीज़ के नाम से हुआ था। बट यूरोपियन यूनियन इसको नाम पड़ा 1992 पे, तो कहीं पे लिखा गया यूरोपियन यूनियन कब बना तो 1992 पे, और ई ई सी, ठीक है, जो इसका पुराना नाम है वो कब बना था आपका 1957 में, ओके। इनके बीच में कम्युनिटीज़ क्या होती है एक्सचेंज, वो देख लेना एक बार, खाली देख लेना ऊपर ऊपर से, बाकी जो अदर एरियाज ऑफ कॉपरेशन है वो भी देख लेना, ठीक है। इसके बाद ये एल ए आई है, ये क्या होता है, लैटिन अमेरिका Integration Association, ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ है? मॉन्टी वीडियो। मॉन्टी वीडियो कहाँ पर है भैया? यूरोग्वे। यूरोग्वे कहाँ पर है? मैप में जाके लोकेट करना। साउथ अमेरिकन कंट्री है, बहुत फेमस कंट्री है। इसकी कैपिटल पता लग गई मॉन्टी वीडियो, ओके ना। मॉन्टी वीडियो बना रहा है, ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। तो मेंबर नेशंस क्या है एक बार देख लेना इसको, ठीक है। कब फाउंड हुआ था? 1994 को। एल ए आई ए कब फाउंड हुआ था? 1994 को, ओके। इसके बाद NAFTA, North America Free Trade Association, ठीक है, कौन कौन सी कंट्री है इसके अंदर? यूएसए, कनाडा एंड मैक्सिको। ये तो आसान है, तो देख भी लोगे। कब ओरिजिन हुआ था इसका? 1949 को हुआ था, ठीक है ना। ये याद कर लोगे, कर लोगे, ईजी है। कम्युनिटीज़ क्या क्या है ये भी देख लेना, ठीक है। इसके बाद है OPEC, O P E C, Organisation of Exporting Countries, ठीक है ना। ओ पी ई सी भी, ओपेक भी देख लेना आपका, तेल वगैरह यहाँ पे जो एक्सपोर्ट किया जाता है वो कंट्रीज है। इसका हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, पूछेगा एग्जाम में डेफिनेटली बात है भैया, आता ही आता है इसका। वियना ऑस्ट्रिया में है, कहाँ है? वियना ऑस्ट्रिया में। इसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज है एक बार देख लेना, इंपॉर्टेंट बन जाता है ये वाला तो पॉइंट कम से कम बन जाता है, ठीक है। इसके बाद क्या एक्सपोर्ट करते हैं ये? क्रूड और पेट्रोलियम, ठीक है। अदर एरियाज ऑफ कॉपरेशन ये भी देख सकते हो आप लोग। इसके बाद लास्ट यहाँ पे SAFTA, South Asian Free Trade Agreement, कौन कौन सी कंट्रीज इसके अंदर आती है, ओरिजिन कब हुआ था इसका, ठीक है, दो हज़ार छः छः में। ओरिजिन देख लेना, हेडक्वार्टर्स देख लेना जितने की भी गिवन है, ठीक है ना, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं देखना है यहाँ पे। ओरिजिन और हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसके अलावा जो मेंबर कंट्री है अगर वो देख पाओ तो बहुत अच्छी बात है, ओके। अगर इतना कर लोगे तो काफ़ी है। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद concern related to the international trade, तो भैया कंसर्न क्या रिलेटेड है international trade के साथ? तो क्या होता है कि undertaking international trade is mutually beneficial to the nations if it lead to the regional specialisation, ठीक है। तो अगर आप रीजनल स्पेशलाइजेशन को ध्यान में रखोगे तो आपका international trade क्या होगा, म्यूचुअली बेनिफिशियल होगा, ठीक है ना। Higher level of production, better standard of living, world wide availability of goods and services, equalisation of price and wages and diffusion of knowledge and culture, ये क्या होता है आपका international trade के अंदर होता है, ठीक है। सर्विसेज, गुड्स का आदान प्रदान, प्राइसेस जो है वो कंट्रोल में रहते हैं, इक्वल आ जाते हैं, वेजेस आगे बढ़ती है, जो डिफ्यूजन है नॉलेज का, यानी कि एक कंट्री की नॉलेज दूसरी कंट्री में पहुंच रही है या कल्चर पहुंच रहा है, ये क्या है आपका international trade का फ़ायदा है, ठीक है। इसके बाद क्या है कि international trade was lead to dependence of other countries. International trade में क्या होता है, कभी कभार आपको ए कंट्री से बी कंट्री को कुछ सामान चाहिए तो बी कंट्री क्या हो गई, इस कंट्री पे ए पे क्या हो गई, डिपेंड हो गई, ठीक है। कई बार एक कंट्री दूसरी कंट्री पे क्या हो जाती है, डिपेंड हो जाती है, okay. Uneven level of development, exploitation and commercial rivalries leading to war, ठीक है। कई बार क्या होता है कि किसी कोई कंट्री ज़्यादा डेवलप्ड है, कोई कम डेवलप्ड है, कहीं पे सामान का एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा हो रखा है दूसरी कंट्री के द्वारा, या कहीं पे कॉमर्शियल राइवलरीज है, इसके वजह से वॉर जैसी कंडीशन भी आ सकती है। समझ लो बार अपने राइट्स को प्रिजर्व करने के लिए लोग लड़ते हैं, वार हो सकती है, ओके। इसके बाद क्या है कि as countries compete to trade more production ठीक है। And use of natural resources spiral up, resources get used up faster than they can be replenished, ठीक है। तो कई बार क्या होता है, जो कंट्रीज़ है वो कम्पीट करती है ट्रेड में बहुत ज़्यादा, तो इसकी वजह से प्रोडक्शन अपना बढ़ा लेती है, ठीक है। तो नेचुरल जो रिसोर्सेज है वो जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, इसके वजह से क्या हो सकता है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो बहुत जल्दी ख़त्म भी हो सकते हैं या उसकी कंट्री को लॉन्ग रन में नुकसान भी हो सकता है, समझ रहे हैं बात को। इसके बाद है मल्टीनेशनल कॉपरेशन, ठीक है, trading in oil, gas, pharmaceutical and agri business, ठीक है ना। जो एग्रो बिजनेस होता है, ऑयल वगैरह है, गैस वगैरह है, गैस माइनिंग है, ठीक है ना, फार्मास्यूटिकल जो है, ठीक है ना, यहाँ पर क्या है कि ये एक्सपेंड करने में लगे हुए हैं, ठीक है, आगे बढ़ने में लगे हुए हैं और इनकी रेस बहुत ज़्यादा है आगे बढ़ने की। तो क्या कर रहे हैं ये लोग अब इस वजह से पॉल्यूशन को बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है ना। जो इनकी डेवलपमेंट की रेस है ना, इसकी वजह से पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो जा रहा है। Their mode of work does not follow the norms of sustainable development. तो जो इनका नॉर्म्स है ना, their mode of work does not follow the norms of sustainable development, कि जो बोलते हैं ना कि आज का जो सामान है उतना ही यूज़ करो जो कल के लिए, आने वाले कल के लिए भी क्या हो जाए, बच जाए, ठीक है ना, नेक्स्ट जनरेशन को भी सामान मिल जाए। बट ये लोग क्या है उसको फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है। ये कंपनीज बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है किसको, इन्वायरमेंट को, और पॉल्यूशन बहुत करती है, समझ गए। इसके बाद क्या है, if organisation are geared only toward profit making, ठीक है, अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है खाली प्रॉफिट के लिए काम करेगी, ठीक है, और इन्वायरमेंट और हेल्थ जो ऐसे कंसर्न को नहीं देखेगी, तो एक बहुत ज़्यादा सीरियस इम्प्लीकेशन हो सकते हैं हमारे फ्यूचर के लिए जो हो भी रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है, concern related to international trade. International trade के बारे में सब कुछ बता दिया है इसने कि ये अच्छा भी है, वार भी करा सकता है, रिसोर्सेज जल्दी ख़त्म भी हो सकते हैं, समझ गए बात को। कई कंपनीज जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ध्यान नहीं रखती है, जिसके वजह से फ्यूचर को नुकसान भी हो सकता है। भैया एग्जाम में आंसर लिखोगे तो इन पॉइंट को अपना बेस बना के लिखना, समझ गए बात को। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। ओके, इसके बाद है गेटवे ऑफ international trade. तो भैया गेटवे क्या है international trade का, ठीक है। सबसे पहले पोर्ट, पोर्ट ही तो इंपॉर्टेंट है भैया, एक कंट्री को दूसरी कंट्री के साथ ट्रेड करना है तो पोर्ट के जरिए ही तो करेंगे ना, समझे बात को, ठीक है। तो पोर्ट, ठीक है, तो chief gateway of the world international trade are the harbour and port. जो आपका हार्बर वगैरह है, जैसे शिप वगैरह गुजरती है, और जो पोर्ट वगैरह है वो, ठीक है। जो कार्गोस हैं and the travel passes from one part of world to another through these port, ठीक है। ये एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाते हैं पोर्ट के जरिए, ठीक है ना, पानी के रास्ते से ट्रेवल करते हुए। The port provide facilities of docking, loading, unloading, storage facilities for cargo. जो ये आपका पोर्ट्स होता है ना, ये आपकी डॉकिंग के लिए, ठीक है, लोडिंग अनलोडिंग सामान का कराने के लिए फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। इसलिए पोर्ट्स क्या होते हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद सौदा होता है, ठीक है। इसके बाद है टाइप्स ऑफ पोर्ट, ठीक है। Generally ports are classify according to the types of traffic which they handle. जो पोर्ट्स वगैरह है ना, ये जो ट्रैफिक के टाइप्स हैं उनसे हम इसको क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं, ठीक है ना। इसके बाद है इंडस्ट्रियल पोर्ट। सबसे पहला क्या आ जाता है, इंडस्ट्रियल पोर्ट। ये एक बार टाइप्स ऑफ पोर्ट पढ़ना जरूर, हाँ इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्रियल पोर्ट्स क्या होते हैं, these port specialize in bulk cargo, बहुत भारी भारी सामान को ले जाने के काम में आते हैं, ठीक है ना। जैसे ग्रेन हो गया, शुगर हो गया, और हो गया, oil, chemical like similar materials, okay. तो इंडस्ट्रियल पोर्ट समझ गए, भारी सामान आता है इसमें, बल्क कार्गोस।
इसके बाद कॉमर्शियल पोर्ट, ठीक है, ये वो होते हैं, ये वो कॉमर्शियल पोर्ट होते हैं जो पैकेज प्रोडक्ट को, ठीक है, किसी सामान को जो पैकेज्ड है, मैन्युफैक्चर्ड है, ठीक है, मैन्युफैक्चर्ड गुड है, उनको ले जाने के काम में आते हैं। तो कॉमर्शियल और इंडस्ट्रीज़ के बीच का एक बार डिफरेंस समझ लेना भैया, ठीक है ना, आसान है ये, एक ही बार पढ़ना है भाई इसको। These port also handle passenger traffic, ठीक है, जो पैसेंजर ट्रैफिक है वो आपको कॉमर्शियल पोर्ट से भी जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या कॉम्प्रीहेंसिव पोर्ट है, तो भैया कॉम्प्रीहेंसिव पोर्ट क्या करते हैं, ठीक है, ये हैंडल करते हैं बल्क और जनरल कार्गोज को लार्ज वॉल्यूम में, ठीक है। तो most of the world great ports are classify as comprehensive port. जो वर्ल्ड के जो ग्रेटेस्ट पोर्ट्स हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्प्रीहेंसिव पोर्ट बोलते हैं। समझ गई बात। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद types of port on the basic of location, ठीक है, लोकेशन के बेस में जो टाइप है पोर्ट का वो क्या होता है, जैसे पहला है आपका इनलैंड पोर्ट, ठीक है। These port are located away from sea coast. जो इनलैंड पोर्ट है आपका वो आपका सी की कोस्ट से क्या होता है, दूर होता है, क्योंकि इनलैंड है ना, कंट्री के अंदर है भैया। They are linked to the sea through a river और कैनाल। भैया जैसे यहाँ पर एक गंगा इलाहाबाद है, ठीक है, गंगा नदी बह रही है, सी यहाँ पर है, ठीक है ना। तो क्या है कि यहाँ पर एक पोर्ट है हल्का फुल्का, जहाँ से सामान ले जा सकते हैं यहाँ तक का, यहाँ से क्या है इंटरनेशनली जहाँ ले जाना है वहाँ ले जाओ, ओके। तो ये क्या हो गया, इनलैंड पोर्ट जो कंट्री के अंदर है। Such port are accessible to flat bottom ships और बैरेजेस, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैनचेस्टर, जो मैनचेस्टर है ना भैया अमेरिका के अंदर, ठीक है, वो लिंक्ड है कैनाल के थ्रू। अच्छा एग्जांपल है, याद रखना, इनलैंड पोर्ट आएगा, पूछेगा वहाँ पर वो आपसे एमसीक्यूज में कि मैनचेस्टर इज एग्जांपल ऑफ, लिखना पड़ेगा इनलैंड पोर्ट। इसके आगे क्या है, मेम्फिस, मेम्फिस किस में है, किस में लोकेटेड है भैया, रिवर मिसिसिपी में है मेम्फिस, ओके। इसके अलावा राइन, रिवर राइन क्या है, सेवरल पोर्ट है उसमें, ठीक है ना। राइन कहाँ की है, फ्रांस की है। रिवर राइन है सेवरल पोर्ट्स लाइक मैनहेन, ठीक है, डुइसबर्ग, एग्जाम्पल याद रखना, ठीक है, मैनहेन और डुइसबर्ग राइन रिवर में है और इनलैंड पोर्ट का एग्जाम्पल है। बार बार बोलना ना पड़े, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, यही तो पढ़ना होता है, बाकी तो अंडरस्टूड है, ठीक है। इसके अलावा कलकत्ता में जो रिवर हुगली है ना, जो ब्रांच है गंगा की, ये भी एग्जाम्पल है किसका, इनलैंड पोर्ट का। इतने एग्जाम्पल याद करने पड़ेंगे, बहुत कम चीज़ है याद करने के लिए, बाकी चीज़ अंडरस्टूड वाली है, जो याद करने वाली है उनको करना पड़ेगा, इतनी मेहनत तो करते हैं, ठीक है। इसके बाद है आउटपोर्ट, ठीक है। तो आउटपोर्ट क्या होता है भैया, these are deep water port build away from actual port, actual port से थोड़ा दूर पे बने होते हैं, ठीक है ना, आउटपोर्ट, ठीक है। They are services parent port by receiving those ship which are unable to approach them due to the large size, ठीक है। कुछ जो शिप्स होती है जिनका साइज़ बहुत ज़्यादा होता है वो मेन पोर्ट में नहीं आ पा रही है, तो ये आउटपोर्ट क्या है कि ये मेन पोर्ट है, यहाँ पर एक छोटा सा पोर्ट बन गया, यहाँ आ जाओ भैया, यहाँ हम लोग हैंडल कर लेंगे, ठीक है। यही क्या हुआ, हेल्प करने के लिए बना हुआ है किसको, मेन पोर्ट को। तो एग्जाम में पूछेगा भैया आपसे एथेंस क्या है, एथेंस एक पोर्ट भी है, ठीक है। तो इस पोर्ट का जो आउटपोर्ट है वो क्या है आपका, पायरियस है। क्या है, पायरियस। कहाँ है वो, ग्रीस में है। कहाँ है भैया, ग्रीस में। समझ गए बात को, एग्जाम्पल्स याद कर लेना, हर किसी में से इंपॉर्टेंट बनेगा, ओके। अब आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद जो टाइप्स ऑफ पोर्ट, अलग अलग तरीके के पोर्ट्स हैं, उनको उसकी, उसकी स्पेशलाइजेशन के वजह से देखते हैं, ठीक है ना। पहला है आपका ऑयल पोर्ट। तो भैया ऑयल पोर्ट क्या होता है? These port deal in the processing, processing and shipping of oil, ठीक है ना। ऑयल पोर्ट में प्रोसेस भी होती है, शिपिंग भी होती है ऑयल की। Some of these tankers port and some are refinery ports. कुछ क्या होते हैं टैंकर्स पोर्ट होते हैं, कुछ क्या होते हैं रिफाइनरी पोर्ट्स होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आता है यहाँ से क्वेश्चन। मैराकाइबो वेनेजुला में है, मैराकाइबो पोर्ट कहाँ है भैया? वेनेजुला में। एस्किरा पोर्ट कहाँ है? तुनिशिया में। ट्राइपोली कहाँ है? लेबनान में, ठीक है ना। ये क्या है आपके टैंकर पोर्ट है। इसके अलावा Abadan of Gulf of Persia is a refinery port, ठीक है ना। अबादान किस तरीके का पोर्ट है? रिफाइनरी पोर्ट है या टैंकर पोर्ट है? भैया रिफाइनरी है। इससे पहले वाले एग्जाम्पल क्या थे? टैंकर पोर्ट के थे, ओके। तो भैया इसके बाद नेक्स्ट है आपका port of call. Port of call क्या होता है ना आपका, ये क्या है ना, एक मेन सी रूट में होता है। कहाँ होता है? समुद्र का जो मेन रास्ता है उसके बीच में हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे शिप्स जो हैं वो रुकती है किस लिए? रिफ्यूलिंग के लिए, तेल वगैरह भराने के लिए, वाटरिंग के लिए एंड टेकिंग फूड आइटम्स, इस चीज़ के लिए रुकती है शिप यहाँ पे। Later on they develop into commercial port. बाद में धीरे धीरे करके जो ज़्यादातर पोर्ट ऑफ कॉल थे वो डेवलप हो गया आपके कॉमर्शियल पोर्ट में। लाइक एग्जाम्पल याद रखना भैया पोर्ट ऑफ कॉल की एडन, ठीक है ना, गल्फ ऑफ अडन वाला एडन, होनोलुलु, ठीक है। होनोलुलु कहाँ है भैया? बताया था ना पिछली वीडियो में, तो होनोलुलु कहाँ है पता होना चाहिए आपको, हवाई के अंदर है। सिंगापुर, ये सब क्या है एग्जाम्पल है आपके पोर्ट ऑफ कॉल के, ओके, समझ गए। इसके बाद है आपका भैया पैकेट स्टेशन। पैकेट स्टेशन क्या होता है आपका? फेरी पोर्ट होता है, ठीक है ना। फेरी पोर्ट क्यों बोलते हैं इसको, आगे समझते हैं। These packet station are exclusive concern with the transportation of passenger, यहाँ से पैसेंजर वगैरह ज़्यादातर ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, and mail across water bodies covering short distances. Short distances के लिए होता है, पैसेंजर या मेल वगैरह छोटे मोटे सामानों के लिए ये यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। These station occur in the pairs located in such a way that they face each other across water body, ठीक है। पेयर्स में होते हैं, इस तरीके से बने होते हैं कि एक दूसरे का, एक दूसरे की तरफ बने हों, ठीक है। एग्जाम्पल है आपका पैकेट स्टेशन का डोवर इन इंग्लैंड, जो इंग्लैंड में डोवर है वो इसका अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। कैलाइस जो फ्रांस में है वो भी इसका एग्जाम्पल है भैया, एग्जाम में पूछेगा Calais is example of packet station. Dover जो इंग्लैंड में है is example of packet station, याद रखना। कहाँ है आपका? इंग्लिश चैनल के पास है, ठीक है। इसके बाद क्या है? एंट्री पोर्ट पोर्ट। तो एंट्री पोर्ट क्या होते हैं आपके ये? तो भैया एंट्री पोर्ट होता है आपका कि these are collection centres where goods are brought from different countries for export. यहाँ पे क्या है ना, एक तरीके का कलेक्शन सेंटर है, यहाँ पर डिफरेंट कंट्रीज़ के अपने सामान को लेके आती है, फिर कहीं और पे लोड करके ले जाती है, ठीक है, समझ गए। एंट्री पोर्ट क्या है? Singapore is entry port for Asia. Singapore क्या है? एग्जाम्पल है एंट्री पोर्ट का। रोटरडैम किसका एंट्री पोर्ट है? यूरोप का, ठीक है। कोपेनहेगन किसका एंट्री पोर्ट है? बाल्टिक सी का। कोपेनहेगन किसकी कैपिटल है? देखना मैप में जाके, ओके। इसके अलावा नेवल पोर्ट, नेवल पोर्ट क्या होता है भैया? स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट होती है इसकी, आर्मी के पर्पस के लिए बनते हैं ये, okay. These port serve warships and have repair workshops for them, ठीक है। लाइक एग्जांपल है इसका इंपॉर्टेंट कोची और कारवार, ये एग्जांपल है पोर्ट के, जो नेवल पोर्ट है इंडिया के अंदर, ओके, इतना ठीक है।
खाली एक बार देखना है इसको अच्छे से, जो एग्जाम्पल्स हैं वो तो आपको भैया याद करने पड़ेंगे, बाकी चीज़ ईजी है इसमें, एक बार देख लेना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो भैया इसके बाद देख लेते हैं एक्सरसाइज को। तो एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन है आपका, most of the world great ports are classify as, क्या बोलते हैं उनको भैया, कॉम्प्रीहेंसिव पोर्ट, ठीक है ना, ओके। इसके बाद है which one of the following countries has the maximum flow of global trade, किस कंट्री में जो ग्लोबल ट्रेड का मैक्सिमम फ्लो होता है भैया, नॉर्थ अमेरिकन कंट्री बहुत अमीर है, बहुत पैसा है यहाँ लोगों के पास, ओके। इसके बाद which of the following South American nation is a part of OPEC, जो वो लिस्ट हमने देखी थी ना, वो रीजनल ट्रेड ब्लॉक की, वहाँ से क्वेश्चन है ये। ओपेक का पार्ट कौन सी कंट्री भैया साउथ अमेरिका में, वो है वेनेजुला, ओके, बहुत ऑयल है इसके पास। इसके बाद है in which of the following trade blocs is India is associated member, India किसका पार्ट है, साफ्टा का पार्ट है, ओके ना, याद रखना इसको। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद answers in thirty word, what is the basic function of W T O, world trade organisation का फंक्शन क्या है भैया, पीछे देखा हुआ है हमने, ठीक है। ये क्या करती है, ट्रेड को रेगुलेट करने में मदद करती है, ठीक है ना, उनको हेल्प करती है, बैंकिंग जैसी सर्विसेज उनको प्रोवाइड करती है, ठीक है ना। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है, एक बार वीडियो को बैक करके आलस मत करना, देख लेना, ओके। इसके बाद why is it determinantal for nations to have a negative balance of payment, ठीक है भैया, मतलब नेगेटिव ट्रेड ऑफ बैलेंस क्या होता है। नेगेटिव ट्रेड ऑफ बैलेंस मैंने पीछे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि अगर आप सामान ज़्यादा मंगा रहे हो, ठीक है ना, बाहर से सामान ज़्यादा मंगा रहे हो और बेच कम रहे हो, तो आपका क्या होगा यहाँ पे नेगेटिव ट्रेड ऑफ बैलेंस है। क्यों? क्योंकि बेच कम रहे हो तो आपको पैसा भी क्या मिल रहा है, कम मिल रहा है, और खरीद ज़्यादा रहे हो तो आपको पैसा क्या देना पड़ रहा है, ज़्यादा देना पड़ रहा है, यानी कि खर्चा ज़्यादा है और कमाई कम है। तो यही क्या हो गया, नेगेटिव बैलेंस ऑफ ट्रेड, पढ़ा था ना पीछे। इसके बाद what traffics do nations get by forming trade blocks, ठीक है, ट्रेड ब्लॉक को फॉर्म करके किस तरीके के बेनिफिट्स मिलते हैं नेशंस को। ये क्या होता है ना, एक ब्लॉक बना लिया आपने ट्रेड का, यहाँ पे कुछ कंट्रीज है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है ना, इनकी जोग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी है, तो इनको जो सामान चाहिए ना आपस में खरीद लेते हैं एक दूसरे से, ताकि रीजनल इकोनॉमी जो है ना वो बनी रहे, ठीक है ना। और जो बाहर की कंट्रीज है जहाँ से वो महंगे में सामान खरीद सकते हैं वो इनको ना खरीदना पड़े, ओके, और आपस में भी फ़ायदा हो जाए कंट्रीज़ को। और क्या है कि बाहर की जो बड़ी कंट्रीज़ है उनसे भी बच के रहे ये लोग। तो ये क्या है, इस तरीके से जो ट्रेड ब्लॉक्स है वो फ़ायदा पहुंचाते हैं। बाकी आपको और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो पीछे से देख सकते हैं वीडियो को बैक करके। इसके बाद how port are helpful for trade, ठीक है, classify the port on the basic of their location. भैया अभी जस्ट देख के आए हम लोग, जस्ट वीडियो को थोड़ा सा बैक करना है, वैसे भी आपको आंसर आ गया होगा अब तक ये कि पोर्ट कैसे हेल्पफुल होते हैं ट्रेड के लिए, सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के काम आते हैं, ठीक है, काफ़ी ईजी होता है पोर्ट के थ्रू सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, लाइक दैट, ठीक है। तो मेरे ख्याल से पोर्ट का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है। इसके बाद आगे देखते हैं how do nations gain from international trade. तो भैया नेशंस कैसे गेन होते हैं, क्या गेन करते हैं वो लोग, कैसे गेन कर पाते हैं international trade से।
देखो भैया आंसर तो आप लोग लिख लोगे सब वीडियो के अंदर है, बट आपको क्या करना है ना, स्टार्टिंग कैसे करोगे ना ये देखना। सबसे पहले आपको बताना है कि जो कंट्रीज होती है ना, कंट्रीज इसको चाहिए होता है सामान, ठीक है, और हर कंट्रीज़ दूसरी कंट्रीज़ पर डिपेंड होती है कि क्योंकि हर कंट्रीज़ के पास अपना संपूर्णता नहीं है, यानी कि सारा सारा सामान नहीं है, तो कंट्रीज़ क्या करती है कि बाहर की कंट्रीज़ से सामान को इंपोर्ट करती है, ठीक है, क्यों? ताकि अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सके और अपने सामान को जो उसके वहाँ ज़्यादा है वो दूसरी कंट्रीज़ को बेचती है जिनको वो चाहिए, ठीक है। ये क्या है आपका international trade का पार्ट है। इस तरीके से क्या होता है कि इकोनॉमी आपस में रन करती रहती है बिटवीन डिफरेंट कंट्रीज़, ठीक है ना, डिफरेंट कंट्रीज़ के बीच में क्या करती है इकोनॉमीज आपस में रन करती रहती है। इस वजह से क्या है कि मतलब इकोनॉमी मूव करेगी, सामान मूव करेगा, ठीक है, तो मूवेबिलिटी बनी रहती है, लोगों के पास काम रहता है, धंधा रहता है उनके पास, और पैसे का भी क्या रहता है, एक्सचेंज रहता है, ठीक है। इसके वजह से क्या है कि ट्रेड अच्छा होता है, इकोनॉमी अच्छी मूव करती है कंट्रीज़ के अंदर। ओके, तो वीडियो को ख़त्म करते हैं इसके बाद। Hope you like the video. So if you like the video, please subscribe our channel and share this video to your friends. Uh, thank you for watching.